Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं आपकी economics educator Gauri Jadon and we are studying chapter number 3 of micro economics, जहां पे हम पढ़ने वाले हैं production function के बारे में और कॉस्ट के बारे में। बिफोर that आपको बताना चाहती हूँ स्टूडेंट्स कि Magnet Brains है जो प्रोवाइड करता है आपको फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। अगर cbse की बात करते हैं तो किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses absolutely free of cost हैं। और अगर मैं बात करती हूँ, हमारे पास एक हिंदी मीडियम चैनल भी है जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। So without any further do, सबसे पहले तो जल्दी से आप हमारे चैनल को कर दीजिए like, share and subscribe students. और साथ ही में आपको E-Notes एंड ई बुक्स भी आराम से मिल जाएंगे, जिसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी गिवन है, तो सबसे पहले जाकर आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। और सिर्फ cbse नहीं, हम डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को भी फॉलो करते हैं स्टूडेंट्स, जैसे कि UP board, MP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board. So everything is provided to you, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, बस अपनी कॉपी खोलनी और पढ़ाई शुरू कर देनी है। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए हम ना ऑलरेडी ना चैप्टर नंबर थ्री का हम चैप्टर ओवरव्यू देख चुके हैं और साथ ही में प्रोडक्शन क्या होता है और production function क्या होता है ये हम डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर आपने वो मिस कर दिया तो सबसे पहले जाके आपको वो देखना है। क्लियर? तो देखो स्टूडेंट्स ना economics में हम लोग धीरे धीरे करके अब आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। होपफुली आपको economics के थोड़े बहुत जो टर्मिनोलॉजीज हैं, शेड्यूल्स कैसे बनते हैं, ग्राफ कैसे बनते हैं, अब थोड़े थोड़े क्लियर होना शुरू हो गए होंगे। Because मैं जानती हूँ economics आपने जो पढ़ा है नाइन्थ और टेंथ में और जो economics अभी आप पढ़ रहे हैं, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। सो रिलेट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। So that is why starting के जो चैप्टर्स थे मैंने कोशिश करा है कि बहुत आराम से स्लोली हर एक चैप्टर और कॉन्सेप्ट को बहुत डिटेल में आपको क्लियर करते हुए चलूँ, लेकिन क्योंकि अब हमें थोड़ी स्पीड पकड़नी है ताकि आपको हर एक पॉइंट पर सारी चीज़ें आराम से क्लियर हो जाएं। फाइन स्टूडेंट्स, तो अगर मैं बात करती हूँ हमारे ना इस चैप्टर में दो हैं, एक है हमारे पास short run और एक हमारे पास long run है, जिसके बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस क्लास में। हमने पूरा पढ़ा था ना कि short run में हम लोग क्या चेंज कर सकते हैं, ओनली लेबर। लेकिन जब मैं बात करती हूँ हमारे long run में तो हम लोग कैपिटल और लेबर दोनों को चेंज कर सकते हैं। अब सिर्फ कैपिटल और लेबर क्यों ले रहे हैं, because हमने क्या पढ़ा था कि economics में हमें बहुत सारे अजम्पशंस लेने पड़ते हैं। तो इसलिए जब मैं पढ़ने वाली हूँ production function को कि भाई कितना शॉर्ट ड्यूरेशन में, किस टाइम ड्यूरेशन में कितना चेंज हो सकता है, तो सिर्फ दो ही वेरिएबल्स को मैं काउंट करूंगी, कौन कौन से, capital and labour. Clear? Okay, तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके स्टूडेंट्स, तो short run क्या होता है भाई, जिसमें जो वेरिएबल है हम जल्दी से चेंज नहीं कर सकते because time की कमी है, और long run मतलब आपके पास पूरा ज़माना पड़ा है, पूरा टाइम पड़ा है चीज़ों को चेंज करने के लिए। सो short run क्या होता है स्टूडेंट्स, जैसे कि मैंने प्रीवियस वाले में भी समझाया था, जब हम पढ़ रहे हैं production function को तो सिर्फ दो हमारी चीज़ें हो रही है, इनपुट्स और आउटपुट के बीच के रिलेशन को ही तो हम क्या बोलते हैं, production function, कि भाई किस तरीके से इनपुट्स को ऐसे यूज किया जाए कि मिनिमम कॉस्ट में हमारा बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट निकल के आ जाए। This is what production function is all about, making sure that whatever the inputs you are using in the business is giving you the great output. तो अगर मैं इनपुट्स की बात करूँ तो कौन कौन से हमारे पास, we have capital and we have labour.
यही दो को हम कंसीडर कर रहे हैं। वैसे तो हमारे पास कौन कौन से होते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन? चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। कौन से? Land, labour, capital and enterprise, ये चार होते हैं हमारे पास। लेकिन हम किसको ले रहे हैं? सिर्फ दो को ले रहे हैं। कौन कौन से? कैपिटल एंड लेबर को। क्लियर? क्यों ले रहे हैं, क्यों नहीं ले रहे, सारी चीज़ें डिस्कस हो चुकी है प्रीवियस वाले सेशन में। तो हर चैप्टर में हर चीज़ का रिवीजन कराने लग गए तो कुछ भी कंप्लीट नहीं होना है। तो इसलिए सबसे पहले आपको क्या देखना है, प्रीवियस वीडियो देखना और सीक्वेंस में सारी चीज़ें देखा करो स्टूडेंट्स। वाई? बिकॉज अगर आप बीच में से कोई सा भी वीडियो उठा के आप देखोगे तो एकदम से सारी चीज़ें क्लियर नहीं हो पाएंगी। सो बस रेगुलरली थर्टी टू फोर्टी मिनट्स हम दे ही सकते हैं यार Economics को, बिकॉज हम अगर हम चाहते हैं कि हमारे इतने अच्छे मार्क्स आए तो थोड़ी बहुत मेहनत तो करनी पड़ेगी और कंसिस्टेंसी भी रखनी पड़ेगी। So that is why students आपको हर एक चीज़ बहुत सीक्वेंस में देखनी है। ओके ओके, चलो। So what is short run students? जिसमें plant size is fixed and labour is variable. Variable का क्या मतलब होता है? Something which can change. What is the meaning of variable? Something which can change. तो short run में क्या होता है, जो प्लांट साइज है, मतलब जैसे कि हमें कोई लैंड चाहिए, कोई मशीनरी चाहिए, वो फिक्स्ड रहता है, लेकिन लेबर क्या रहता है, वेरिएबल रहता है। वेरिएबल मतलब चेंज कर सकते हैं, क्विकली चेंज कर सकते हैं। अभी हमें दो लोग की ज़रूरत है, अगर अचानक से चार लोग की ज़रूरत पड़ गई तो मैं दो लोग को और जल्दी से बुला सकती हूँ काम करने के लिए, बिकॉज लेबर हमें बहुत आसानी से अवेलेबल हो जाता है, है ना। हमें थोड़े से पैसे दिए, वील गेट द लेबर। लेकिन अगर कोई मशीनरी चाहिए, अचानक से मुझे बहुत सारा कैपिटल चाहिए, बहुत सारा पैसा चाहिए, है ना, जैसे कि मैं बोल दूं कि कंपनी को आज, आज के आज ही टेन करोड़ रुपीस चाहिए, तो एकदम से पॉसिबल नहीं हो पाएगा, राइट। तो short run में चीज़ों को एकदम से चेंज करना, to change things, to change things is not possible in short run, मतलब इतना ईजी नहीं होता, इट इज़ वेरी कॉम्प्लेक्स। वहीं पे जब मैं long run की बात करती हूँ, so when you have a time duration, उस चीज़ को पॉसिबल करने के लिए आपके पास टाइम रहता है, तो आप आराम से चीज़ों को कर सकते हैं। So to increase the production, firms increase labour but can't expand their plant, firms produce in the short run. लेकिन long run में क्या रहता है कि हम अपने प्रोडक्शन फर्म को इंक्रीज कर सकते हैं। क्लियर हो गया? Okay. So the production is the result of the combined efforts of the factors of production, and these factors are broadly classified as variable factors and fixed factors. तो production function क्या होता है भाई, किस तरीके से factors of production को utilize किया जाए। लेकिन अगर मैं बात करती हूँ जो factors हैं वो कौन-कौन से, दो तरीके के factors हैं। एक होता है variable factors जो change हो सकते हैं, ठीक है, और एक होता है हमारे पास fixed factors. फिक्स्ड का मतलब ही भैया जो बिल्कुल चेंज ना हो, बिल्कुल चिपका रहे, फिक्स्ड रहे, तो ये बिल्कुल भी चेंज नहीं हो सकता। फाइन। तो Variable Factors वो फैक्टर्स होते हैं students, refer to those factors which can be change in the short run. For example raw materials, casual labour, power, fuel etcetera. तो short run में मतलब कम टाइम में मैं ये सारी चीज़ों को आराम से चेंज कर सकती हूँ। किसको? Variable Factors को। So in short run we change variable factors, मतलब वेरिएबल मतलब जिसको आराम से चेंज किया जा सके। वहीं पे जब मैं बात करती हूँ स्टूडेंट्स फिक्स्ड, एक तरीके से Fixed Factors को, इसका मतलब होता है refers to those factors which can not be change in the short run. मतलब short run में, short run का मतलब क्या होता है, It's basically less time. तो कम टाइम में मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं फिक्स्ड फैक्टर को चेंज कर पाऊँ, right. So for example plant and machinery, building and land. तो एकदम से तो मैं आज के आज एकदम ज़मीन नहीं खरीद पाऊंगी, आज के आज सारी चीज़ों का अरेंज नहीं कर पाऊंगी, उसके लिए मुझे थोड़ा टाइम लगेगा ना। सो दैट इज़ वाई जो मेरे पास Fixed Factors है इसको मैं short run में चेंज नहीं कर सकती, long run में मैं अपने फिक्स्ड फैक्टर और Variable Factor दोनों को चेंज कर सकती हूँ। तो long run मतलब ज़्यादा टाइम है मेरे पास चीज़ों को सोचने के लिए, समझने के लिए, काम को सही करने के लिए, तो मैं सारी चीज़ और बेहतर तरीके से कर पाऊंगी। लेकिन लाइफ में हमें क्या होता है, कहीं भी कुछ भी हो सकता है। सो वैसे ही प्रोडक्शन या प्रोड्यूसर्स के साथ भी ऐसा होता है कि कभी भी कुछ हो जाए। सो जो हमारे प्रोड्यूसर्स हैं, जो हमारे फर्म्स हैं, हो सकता है कभी कंपनी में ऐसा कुछ आ जाए तो उनको वहां पे एकदम short run में चीजों को करना पड़े, तो उस केस में क्या काम आएगा, Variable Factors. क्लियर? आप सबसे पहले तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। डन स्टूडेंट्स, तो आपको सारी चीजों को लिखते चले जाना है, बिकॉज क्या है, जितना आप अपने खुद के हैंड राइटिंग में खुद जितना आप समझ रहे हो, जितनी सिंपल इंग्लिश आप अपने लिए रखेंगे उतना आपको जल्दी याद होगा, उतना आप अपना पेपर आराम से कर पाओगे विदाउट किसी भी टेंशन के, किसी भी वरी के। So that is why make your own notes, ठीक है। अपने नोट्स बनाओगे तो आपको जल्दी समझ आएगा। फाइन। सो दो टाइप्स के production function होते हैं। कौन सा एक होता है हमारे पास short run production function, कि short run production function मतलब short run में क्या चेंज होता है, सिर्फ वेरिएबल, ये तो हमें पता है। एक हमारे पास होता है long run production function जिसमें वेरिएबल और फिक्स्ड दोनों ही एक तरीके से चेंज किए जा सकते हैं। तो short run मतलब कम टाइम, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, short run production function. और एक हमारे पास जो स्टूडेंट्स होता है long run, उसको हम बोलते हैं long run production function. Production function क्या होता है, it is basically the relationship between, या मैं ऐसे बोलूं production function क्या है बेसिकली हमारा कैपिटल इनटू लेबर, ये हम पढ़ चुके हैं। फाइन, सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। डन। एक बार मैं इसको रब कर देती हूँ, आप ऐसे भी ले लो तो आपको ज्यादा समझ आ जाएगा। I understand. Okay done. तो भैया कौन कौन से, what are the two types of production function, short run production function and long run production function. Production function क्या होता है, it is the equation और the relationship between, functional relationship between your capital and labour. ठीक है, short run क्या होता है, less time when the duration is less, और इसी का अपोजिट क्या हो जाएगा, long run, when the duration is more, when you have capacity or you have time to change things. वो वेरिएबल भी हो सकती है और फिक्स्ड भी हो सकती है। ओके, So short run production function को अगर मैं आराम से आपको समझाना चाहूँ, so it means that it refers to all other factors are fixed, मतलब सारे फैक्टर्स फिक्स्ड है in supply, but at least one factor is capable of being change to have more output. जैसे कि लेबर, बाकी सारे फिक्स्ड रहते हैं, कोई ना कोई एक फैक्टर तो होगा जिसको मैं सही कर सकती हूँ, राइट। दिस एस्पेक्ट ऑफ हमारा जो रहता है production function is known as law of variable proportion. Variable proportion को क्या बोलते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट, इसको मार्क करो। So law of variable proportion states that when you keep all the other factors constant and one variable is there which can help you. मतलब आपने सारे के सारे वेरिएबल्स को कांस्टेंट कर दिया, लेकिन आपके पास एटलीस्ट एक वेरिएबल है जो आपके लिए प्रोडक्शन लेवल को इंक्रीज कर सकता है, कब? Short run में, ठीक है। So proportional relationship between production and the factors of production is refers to the law of returns to factor. Law of returns to factor मतलब एक रिलेशनशिप बिटवीन किसके बीच में भाई? प्रोडक्शन और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बीच में। क्लियर? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। See, the definition of law of variable proportion is really important and law of variable proportion को हम लोग बहुत आराम से पढ़ने भी वाले in the coming classes because it's an important topic which we have to study. So short run में क्या होता है, सारे के सारे वही फैक्टर्स फिक्स्ड हो, लेकिन एक ना एक तो वेरिएबल कॉस्ट होगा, वेरिएबल फैक्टर होगा जो हम आराम से चेंज करके थोड़ा बहुत प्रोडक्शन लेवल बढ़ा सकते हैं, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? Short run production function. अब जब मैं बात कर रही हूँ law of variable proportion, so variable का मतलब चेंज, मतलब ऐसे वेरिएबल्स जो चेंज हो सकते हैं उनके बारे में स्टडी को हम क्या बोल सकते हैं? Law of variable proportion. Clear? So now what is long run production function? So long run मतलब when you have more time to change things. So in long run it is possible for a firm to change all the inputs. It doesn't matter वो fixed है वो variable है, आप सारे के सारी चीज़ों को change कर सकते हो in accordance with its scale. मतलब स्केल के साथ, मतलब स्केल क्या होता है, कितने लार्ज स्केल पे कितने स्मॉल स्केल पे, ऐसा सुना है ना, मतलब यानी कितने बड़े लेवल पे है या कितने छोटे लेवल पे है, इस चीज़ को डिस्कस करने के लिए वी हैव अ लॉ जिसको हम बोलते हैं returns to scale. Okay, return to scale मतलब किस लेवल पे जाके आप अपने प्रोडक्शन लेवल को बढ़ा सकते हो, उस चीज़ को हम लोग जज कर रहे हैं। So when a producers change all the factors of production in the same proportion, सारे फैक्टर्स को वो चेंज कर रहा है, land, labour, capital and enterprise, सबको चेंज कर रहा है सेम प्रपोर्शन में, the proportional relationship between production and factors of production is known as law of returns to scale. Important definition which we need to learn. So by doing this, the firm is capable to increase its total capacity, not just short-term capacity associated with the change in the scale of production. देखो long run में तो आप दोनों चीजें चेंज कर सकते हो, वेरिएबल भी और फिक्स्ड भी, तो उसी बात को उन्होंने यहाँ पे बोला है। क्लियर? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
Done. So let's quickly understand. हमारे पास दो production function हमने पढ़े, एक हमारे पास होता है short run production function, एक मेरे पास होता है long run production function. Short run production function को हम क्या बोलते हैं? रिटर्न्स टू फैक्टर, जिसमें हम law of variable proportion भी पढ़ते हैं। इसमें हम बोलते हैं रिटर्न्स टू स्केल, इसमें हम बोलते हैं law of returns to scale. पहले तो आपको ये याद होना चाहिए। इसमें क्या रहता है, short run में सिर्फ एक वेरिएबल को चेंज करके जितना मैं आउटपुट इंक्रीज कर सकती हूँ उतनी मैं मेहनत करने को रेडी हूँ। So only one factor variable. वहीं पर जब मैं बात करती हूँ स्टूडेंट्स long run की, तो मैं सारे वेरिएबल्स को चेंज कर सकती हूँ, that is why all factors variable. ठीक है, अब ये क्या होता है, short run का एनालिसिस होता है, भाई नाम में ही लिखा है short run, है ना। और ये होता है long run एनालिसिस, मतलब long run मतलब लॉन्ग टर्म में ज़्यादा समय में क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं उसकी स्टडी को हम लोग बोलते हैं long run production function. Clear हुआ? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। डन। तो देखो आपको ना तीन चार कॉन्सेप्ट्स का जो एकदम क्लैरिटी होना चाहिए कि भाई सबसे पहले production function क्या होता है, फिर आपको पता होना चाहिए कि short run long run क्या होता है, फिर variable factors और fixed factors कौन से होते हैं, एंड then हम लोग जो लॉज पढ़ने वाले हैं law of returns to scale and law of variable proportion, दोनों कहाँ से बनते हैं। So law of variable proportion, variable मतलब जिसको चेंज कर सकते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन में, so that is why short run production function है। फिर हमारे पास आता है law of returns to scale, जिसमें मैं बात करती हूँ भाई लॉन्ग टर्म में क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं। क्लियर, समझ आया? डन, ओके। तो students this was all about this video. बहुत शॉर्ट में हमने डिस्कस किया है, जहाँ पे हमने short run, ठीक है, long run और साथ में production function के जो दो टाइप्स है हमारे पास, short run production function and long run production function को अंडरस्टैंड किया है। ये चैप्टर के अभी और भी पार्ट्स आने बाकी है स्टूडेंट्स, तो आपको कहीं भी जाना नहीं है, आपको बने रहना है, रेगुलर रहना है अपनी स्टडीज़ के साथ। Because क्या इससे पहले वाला जो चैप्टर था it was a very big chapter for us to complete, because उसमें एक तरीके से चार चैप्टर्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं। Because national income एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसको मैंने बहुत टाइम देकर बहुत आराम से आपको पढ़ाया था। तो कैसा लगा पहले तो आपको वो पूरी सीरीज आप डेफिनेटली मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब जो हम चैप्टर नंबर थ्री शुरू कर रहे हैं स्टूडेंट्स, ये ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, छोटा सा है production function और कॉस्ट जो है जो आने वाला है, पहले हम लोग प्रोडक्शन को कंप्लीट करेंगे, इसके बाद जो कॉस्ट वाला आने वाला है ना वो थोड़ा है, उसमें थोड़े ना फंस जाते हैं, because उसमें जो रिलेशनशिप निकालना पड़ता है between fixed cost variable cost है ना, अभी क्या है आपको नहीं पता, लेकिन उस टाइम पे ये बहुत एक तरीके से कॉम्प्लेक्स हमारे लिए हो जाता है समझना। तो ये पूरी सीरीज आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है, ऑलरेडी प्लेलिस्ट बनी हुई है, हर एक वीडियो को जाकर आपको सीक्वेंस में देखना है स्टूडेंट्स। और अभी तक जो हमने पढ़ा उसको रिवाइज करना है, because आने वाले उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं कि law of variable proportion क्या होता है, law of returns to scales क्या होता है। सो अभी तक जो मैंने आपको पढ़ा है उसकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग और कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। Fine students, so once again आपको बताना चाहती हूँ कि Magnet Brains जो है आपको प्रोवाइड करता है फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। सिर्फ cbse नहीं, हम डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को भी कवर करते हैं स्टूडेंट्स, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. और सिर्फ इतना ही नहीं, साथ में Vedic maths, crash course and spoken English का भी आपको कोर्स यहाँ पे मिल जाएगा स्टूडेंट्स। एंड साथ में भी also provide E-Notes and E-books, जिसकी जो लिंक है ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। सिर्फ यूट्यूब पे नहीं, हमें डिफरेंट सोशल मीडिया साइट्स पे भी आपको फॉलो करना है, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp, ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो स्टूडेंट्स। रिमेंबर फॉर cbse हम लोग किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे और हमारे हिंदी मीडियम चैनल पे आपको क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक। ओके, फिर भी कोई डाउट हो स्टूडेंट्स, आप हमारे ऐप और हमारे वेबसाइट को रेफर कर सकते हैं और या तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, तो definitely our team will reach out to you students. So आपको कुछ नहीं करना है, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है, सपोर्ट करना है और हर एक चीज़ को बहुत अच्छे से पढ़ना है, सारे कॉन्सेप्ट्स को, ताकि आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छे से पेपर दें और बहुत ही अच्छे नंबर्स भी लेके आए students. So this was all about this video and thank you for watching.